नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज आज तेरह फरवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की जो पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है, संकट में हिमाचल की सेब बागवानी, जॉर्डन और अन्य देशों से रुकी पोटाश की आपूर्ति। तो केंद्रीय उर्वरक मंत्रालय के उपक्रम इंडियन पोटाश लिमिटेड ने जॉर्डन, इजराइल, कनाडा, रूस आदि देशों से यह खाद पर्याप्त मात्रा में नहीं मंगवाई है। इससे हिमाचल प्रदेश के लिए जो है इसकी आपूर्ति नहीं हो पा रही है। शिक्षा विभाग प्री प्राइमरी स्कूलों में इस माह शिक्षक भर्ती के आसार कम। तो शिक्षा विभाग की ओर से तैयार किए गए प्रस्ताव के तहत आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सहित नर्सरी टीचर ट्रेनिंग और अर्ली चाइल्डहुड केयर का कोर्स करने वालों को भर्ती में मौका जो है दिया जाएगा। धर्मशाला एचपीसीए ने भारत श्रीलंका मैच से पहले मनाए बारिश के देवता इंद्रुनाग। तो एचपीसीए के निदेशक संजय शर्मा ने बताया कि मैचों के दौरान मौसम साफ रहे, इसके लिए इंद्रुनाग में हवन पाठ के लिए के साथ जो है भंडारे का आयोजन किया गया। बिलासपुर शहीद के पिता बांचा राम बोले, बेटे ने देश के लिए जान न्यौछावर की, अंधेरे में नहीं लगाएंगे घर। तो प्रशासन ने शनिवार को हमीरपुर जिले के भोटा रेस्ट हाउस में बिलासपुर जिले के सेऊ गांव के शहीद अंकेश भारद्वाज की पार्थिव देह को रखा है। रविवार सुबह शहीद की पार्थिव देह घर पहुंचेगी, जहां से राजकीय सम्मान के साथ मुक्ति धाम में अंतिम संस्कार जो है किया जाएगा। कोरोना हिमाचल में चार और संक्रमितों की मौत, 409 पॉजिटिव नए पॉजिटिव मरीज जो है आए हैं। तो प्रदेश में कोरोना की जांच के लिए सात हज़ार एक सौ छियासठ सैंपल लिए गए। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार अभी तक जो है कुल चार हज़ार बासठ कोरोना संक्रमितों की मौत हो चुकी है। कुल जो है दो लाख बहत्तर हज़ार सैंतीस लोग कोरोना को मात दे चुके हैं। प्रदेश में कोरोना सक्रिय केस जो है, एक्टिव केस जो है तीन हज़ार नौ सौ उनानवे जो है रह चुके हैं। रक्षा मंत्रालय ने जारी की अधिसूचना, देश की छप्पन छावनियों में बोर्ड का छः माह बढ़ाया कार्यकाल। तो रक्षा मंत्रालय की ओर से अधिसूचना जारी होने के बाद जो है सात फरवरी को भारत के राजपत्र में इसे प्रकाशित कर दिया गया है। रक्षा मंत्रालय के आदेश के अनुसार इनका कार्यकाल आगामी छः वर्ष छः माह के लिए जो है बढ़ा दिया गया है। प्रदेश में जो है सात छावनी क्षेत्र हैं।
उद्योग विभाग सत्तर करोड़ के निवास, निवेश वाली तैंतीस इकाइयाँ मंजूर, सात सौ पचपन लोगों को मिलेगा रोज़गार। तो उद्योग विभाग के निदेशक ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने औद्योगिक विकास योजना की घोषणा की थी। राज्य स्तरीय समिति की पिछली सात बैठकों में एक सौ करोड़ रुपए के 118 मामलों को स्वीकृति दी थी। भूकंप छह दिनों में दूसरी बार थरथराया हिमाचल का किन्नौर। तो किन्नौर में शाम करीब सात बजकर सोलह मिनट पर भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता जो है पैमाने पर दो दशमलव नौ जो है आंकी गई और इसका केंद्र ज़मीन के अंदर दस किलोमीटर गहराई पर था। मेडिकल यूनिवर्सिटी हिमाचल में एमबीबीएस के दूसरे राउंड की काउंसलिंग पर रोक। तो मेडिकल यूनिवर्सिटी नेरचौक में नई तिथि निर्धारित करने के लिए अब सोमवार को निर्णय लिया जाएगा। हालाँकि प्रदेश मेडिकल विश्वविद्यालय में दूसरे राउंड की काउंसलिंग 10 फरवरी से शुरू कर दी गई थी। सिरमौर किशाऊ बाँध परियोजना की डीपीआर बनाने का टेंडर अवार्ड। तो टोंस नदी पर मोहराड़ शंभर खेड़ा में प्रस्तावित बहुउद्देशीय किशाऊ बाँध परियोजना की डीपीआर बनाने का टेंडर अवार्ड जो है हो गया है। शेयर वेलोसिटी और सिस्टेमिक डाटा स्टडी का कार्य भी लगभग पूरा हो चुका है। शिमला कैबिनेट बैठक के बाद दिल्ली जाएँगे मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर। तो वित्तीय वर्ष 2022 से 23 के बजट को अंतिम रूप देने से पहले सीएम जयराम ठाकुर केंद्रीय मंत्रालयों से जो केंद्र से वित्त घोषित, वित्त पोषित योजनाओं पर स्थिति साफ़ करेंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री केंद्रीय मंत्रियों के अलावा भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा से भी भेंट करेंगे। हमीरपुर शहीद अंकेश की पार्थिव देह भोटा पहुँची रविवार को पैतृक गाँव सेऊ में होगा अंतिम संस्कार। himachalnews, हिमाचल में तैंतीस उद्योगों को मंजूरी, विभाग ने दी स्वीकृति। तो 11 औद्योगिक और 22 पर्यटन इकाइयाँ शामिल, 70 करोड़ का होगा निवेश, 755 को मिलेगा रोज़गार। हिमाचल में 15 से फिर बारिश बर्फबारी, प्रदेश में एक एनएच सहित 123 सड़कें अभी भी जो है बंद हैं। तो हिमाचल प्रदेश में पिछले तीन चार दिनों से धूप खिलने से मौसम खुशगवार बना हुआ है। इससे अधिकतम तापमान में उछाल आया है और शीतलहर का प्रकोप कम हुआ है। मौसम विभाग ने पंद्रह व सोलह फरवरी को प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी की आशंका जो है जताई है। पूरा नहीं होगा कांग्रेस का सत्ता में आने का सपना, ऊना के कुटलैहड़ में जयराम का दावा। तो फिर बनेगी भाजपा सरकार। हिमाचल प्रदेश में सत्ता में आने का कांग्रेस का सपना कभी पूरा नहीं होगा। या कुटलैहड़, यह बात जो है कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र के समूर कला गाँव में जो है नवनिर्मित कला केंद्र ऑडिटोरियम में जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कही। नीरज भारती के खिलाफ दर्ज की जाए एफआईआर, धर्मशाला कांग्रेस ने पुलिस से की शिकायत।
हमीरपुर में जो है अठारह, उन्नीस में, ऊना में जो है तेईस से पुलिस भर्ती कोरोना के चलते रोकी थी प्रक्रिया। तो अभ्यर्थी एसपी कार्यालय से पता करें ग्राउंड तिथि, ग्राउंड टेस्ट के तिथि समय। हमीरपुर में पचासी सौ और ऊना में जो है तेरह हज़ार उम्मीदवारों का होगा ग्राउंड टेस्ट। तो अब हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग ने राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए कोविड नाइन्टीन के दिशा निर्देशों के साथ साथ कोविड उपयुक्त व्यवहार के भीतर व्यापक जनहित में जिला हमीरपुर की भर्ती को प्रक्रिया को फिर से जो है शुरू करने का निर्णय लिया। हमीरपुर जिला में 18 से 25 फरवरी तक जो है पुलिस भर्ती की प्रक्रिया जो है शुरू की जाएगी। पुरानी पेंशन पर तीन को घेराव, कर्मचारी शिमला में रैली कर जो है सरकार के खिलाफ बोलेंगे हल्ला। तो पुरानी पेंशन बहाली के लिए लंबे समय से संघर्षरत न्यू पेंशन स्कीम कर्मचारी महासंघ ने अब प्रदेश सरकार से आर पार की लड़ाई लड़ने का मन बना लिया है। पेंशनरों को कल मिलेगी खुशखबरी, कैबिनेट में जा सकता है, जा रहा है पूर्व कर्मचारियों को लाभ लाभ का जो है मामला। तो राज्य के एक दशमलव पचहत्तर लाख पेंशनरों को जयराम सरकार सोमवार को वो खुशखबरी दे सकती है, जिसका वो लंबे समय से इंतजार जो है कर रहे हैं। चौदह फरवरी को मंत्रिमंडल की बैठक, सतारह फरवरी से छोटी कक्षाओं के स्कूल खोलने पर लग सकती है मोहर। हिमाचल में बनेगी कांग्रेस सरकार, एक्सीडेंटल मुख्यमंत्री का सत्ता से जाना तय, मुकेश अग्निहोत्री। तो दोस्तों ये थी आज तेरह फरवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।